शामले के थाना भवन ब्लॉक में कोई सार्वजिनिक शोचारले ना होने के कारण कार्याले में आने वाली सेक्डो महिला आंगन वाड़ी कार्य कत्री काफी परिशान है कारेकत्रियों ने पीने के पानी और शोचाले की सुविधाओं के ना होने के आरोप लगाए है तो वहीं ब्लोक में ब्लोक अधिकारी अपने कार्याले में खुले आम टेबल पर तंबाखु खाकर योगी सरकार के आदेशों को ठेंगा दिखा रहे है दरसल ये मामला जनपद शामली के थाना भवन ब्लोक का है जहाबर बाल विकास परियोजना का कार्याले भी मुझूद है अकसर बाल विकास परियोजना के कार्याले में आगनवाडी की बैठक किरिया आती है महिला आंगनवाडी कारेका त्री मूल भूस सुधाओं से खासा परशान है महिला आंगनवाडी ने आरोप लगाया कि पूरे ब्लोक में कोई भी सार्वनिक शोचाले उपलब्द नहीं है एक या दो आगर कोई शोचाले उपलब्द भी है तो वै प्राइवेट कमरों में हैं इसके चलते आए दिन उन्हें भारी समस्या का सामना करना पड़ता है सब्सक्राइब कर दोसो तेरा मैं से कुछ आधी आधी आती है सब पूरी आजाए तो शायद ठानाबावन ब्लॉक की नहीं मिल पाएगा कुछ पेड़ों के नीचे कुछ कहां खड़ी कुछ तो चली जाती है वापस उल्टी जादा समस्या वाली बात सामने आ रही है कि यहां सोचा ले की और पानी की अधी बस सर अपना टाइम निकाल के कुछ जल्दी करके चले जाते हैं कुछ जिसको ज़्यादा जरत होती है तो यहां सारजनिक हॉस्पिटल है वहाँ चले जाता है जब इस बारे में जानकाली लेने के लिए हमारी टीम ब्लॉक पर मुझूद बीडियो जी के चोधरी की कार्याले में पहुची तो ब्लॉक अधिकाली अपने टेबल पर सामने ही तंबाकू का पैकेट सजा कर बैठे थी और तंबाकू खाते नजर आए जब उनसे पूरे प्रांगर में महीरा शुचाले ना होने की बात पूछी गई तो उन्होंने जल्दी विवस्था कराने की बात कहते हुए अपना पल्ला जार दिया सब बलो पर आंगर बारी की बैठा चले और उनको दार एक उपात सोचाले की वबस्था नहीं है और बैठने के लिए तो ओफिस है उनका पुड़ाना हो गया जिन सिन्न हो गया तो चतुपंचयत के प्रमुक्स से बात करके उसका जिन्नो धार कराया जाएगा तुकि आशा अब यहां सवाल यह बनता है कि देश और प्रदेश की सरकार आम जनता तक को मूल भूस सविधाओं को पहचाने का दावा करती है लेकिन धरातल पर हाकीकत कुछ और ही है